डेरिवेशन औफ एक्वेशन औफ मोशन करता है एक्वेशन औफ मोशन ठीक है सबसे पहला एक्वेशन है अभी किसी को नहीं लिखना कुछ भी पहल सुन लोगा कुछ नहीं लिखना है जब मैं कहूंगा तभी लिखना है इस पहलो यह प्लस एक्वेशन है इस वाद फ्र्मूला है सबसे पहले हम क्या समझते हैं और यह पॉर्मूला पहला इक्वेशन मोशन का वह बताता है रिष्टेसिक का क्या है इसे हैं इसे के साथ और अएक्स अब और यह प्रूबेशन के प्रॉडजरी साथ यह बता थ्चलिग ठीक है तो सबसे पहले असल में यह एकवेशन होता है उसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन देखा दिया वहां से निकल के आए तो आप लोगों है याद होगा कि इस तरह से हम ग्राफ दिखा दिया एक फिर्धिक लिखा दिया चाइब और दुसरे तरह वेल्टी देखा दिया और और यह इनिशल वेलोसिटी है और यहां फाइनल वेलोसिटी है कोई अब्जेक्ट यहां से चलना शुरू किया है कि यहां तक गया है ठीक है कुछ नहीं करना है यहां पर नेमिंग कर देए है थोड़ी बहुत नेमिंग जरूरी है माली जी कि मैंने इसका नाम A डाल दिया इसका नाम B डाल दिया इसका नाम C डाल दो और इसका नाम D डाल दो कोई ज़गोरी नहीं है ऐसे कोई नेमिंग में कुछ भी हो सकता है सबसे पहले एक बात बताओ कि वेलोसिटी टाइम ग्राफ देता क्या है कि अधर करते हैं कि इसका मतलब यह होता है जैसे यह वाली साइड जोगी सबस्क्राइब करेंगे मीटर पर सेकंड लिख सकते हैं यानि कि मीटर पर सेकंड इसका है इससे यह पता चला जो हमें है असल में एक्सलेडीशन देगा यह वेलोसिटी तरफ किया देगा अच्सलेडेशन देगा लेकिन वाई डेफिनेशन अच्छलेशन पराबर क्या होता है तो फाइनल वेलोसिटी माइनल इनिशियल वेलोसिटी वेलोसिटी और प्रावर टाइन बताओ तो यहां के फाइनल वेलोसिटी को कौन देनोट कर रहा है नृजटी में से जिरो से टक की यह जो पॉसिशंन बता तंथान पाहिने वेलोसिटी और यहां से लेकर के यहां तक यही को सिस्जिगेन इनिश दिखा रहे है इनिश्यल वेलोसिटी कि यहां सिस्जिक्टी क्या है दी Sandak हो curriculum और फाइनल बडावर क्या देखा ऑप हम यहाँ पर ऐसे लिख सकते हैं कि एक्सेलेशन बडावर इस उरत में एक्सेलेशन बडावर कट विश्टी माईनेस में ते टाइम की जगवाब रिख सकते हैं और डियान देने वाले बात यह है कि यहां पर हम बीट की जगवाब पे डारेक्ली दी बीडिकोट कर सकते हैं नहीं पुत कर दिया और इस वेरेसिटी के ये जगारपे हम लोग यूभी पुट कर सकते हैं माइनस यूपकर दिया और ओसी के जगार पे ती पुट कर दिया तो ओर अच्छी हमारा फॉर्मूला क्या बन के आता है जैब। कि फॉर्मुला हमारे बास बन्के है लेकिनac इस टर्म में लाना न तो क्या हम इस फॉर्मूला को इस टर्म में जैए कर सकते हैं अधिती वराबर वी मैंस इड्सकते हैं तो भी ये तो प्लस एक लिख सकते हैं यही आपका पहला करके निकला है यहां से पहले पहला से स्वाइनल तो एक बात और बिजहान तको यहां से हम टाइम दी कर सकते हैं डारेक्टी यहां से अगर निकाल आजा हो इसको क्यों कि मैंने इसलिए कहा है यह तो हो क्या पहला एक कुशन, इसे नोट कर लेना है नहीं पर और यह जो पॉइंट है ना यहां से हमें निकल जाएगा देखो तो पी को दर लाओ और एक्सलेर चीम नीचे लिए तो एक्सलेरशन वर अटी व्रापर क्या होगा वी मैंने स्टीओ ऐसको यह ना तो एक्सलेर उसलिए यह निकालने के लिए इस फर्मुला का इस तमाल हम तहीं पर करेंगे इस निए इससे लिखा जान बूल करेंगे कहा थे समाइब होगा और उमनेक बात देखिंगे, फिलहाल के लिए यहाँ पितने पहले हैं इस वाले इक्वेशन में कहीं बहुत भीक्त आपको? नहीं ना? तरही बात है, असल में मेरा कहने का मतलब यही तो आप से कि आपने किस बेसेंपे के हैं किसके किसका ताइं का इनिर्ट का वैलोस्टी का और पोजीशन का हमने एक रिलेशन बताया है कि यहा है वसे ग्राफ कि दू इसे हमने प्रेहला वाला पहला अगे से च्वाइब करते हैं तो यह हम बाइड डेफिनेशन के किस वाले लों से जानते हैं एक्सेलरेशन बरावर फ्टानिशन के लिए दिए काहा समझाते हैं कि दिए लुच के लोहाँ से नहीं है कि बस सकते हैं कि आख रहे हैं बिसीकली यह देखा गया है कि जब अबसक्राइब किसी कीस चीज निकालना चाहते हैं है उसको जब फर्मुलर दराइब किया लिए निकाल गए लिए टरफ चलो वेले सटी हम डाल देक्ड ताइम को किसी के रिस्पेक्ट में नहीं देख सकते हैं तो हम वेलेसिटी को रिस्पेक्ट में देख सकते हैं तब जाके वहां से पता चलता है कि अच्छा यह तो acceleration लेते हैं अब by definition हम जाते हैं कि final velocity में से initial velocity अगर गटाएंगे तो हमें acceleration की value मिलती है तो final velocity थी हमारी BC, initial velocity थी हमारी DC, तो final में से initial गटाया तो बता BD, यह भी put कर सकते थे, लेकिन यहां पर चुक्छे बीची की वैलू यू वी है और बीची की वैलू यू है इनिशल विलसिटी है और जैसे हमने पुट किया हुई गया फिर वापस हो जैसे देफिनेशन पर आया हमने प्लट करके टाइम भी वहां से निकाल सकते हैं जैसे पहला एक क्वेशन बोलता चलो हम विलसिटी के रिलेशन बताते ने से विलसिटी का प्लाक्या करते हैं इंसल टाइम और के प्रवाले एक्वेशन में से इसको तो हम पहले सबसे पहले जी फिगर बनाना है और इस फिगर में भी ध्यान लखेगा यह सब डॉटेड डॉटेड है कोई पर्मनेट लाइन नहीं है तो बना भी सकते हैं जैसे चाहिए बनाए उसके बाद हम लुग सेकेंड इक्वेशन में इस बनाते हैं तब ही जाके वैलेट होता है वनना इसके वैलेट डिकी नहीं है अबना करें देखा है मेरे अनुद की को बना है सिंपल से बात है मोल वाला कोशन जो पूछ रही थी अगर मैं आपको ऐसा ही बता दो उन्हीं बिना किसी बेस के ता आप एक्सेप्ट करेंगे किसी को कहां से आया नहीं है तो नहीं है सकते हैं तो नहीं है सकते हैं